बिरन्तर परिवर्तन शील यह भौर्पिक प्रकृति अधीभूत है ब्रह्म क्या है अध्यात्म उसका सभाव अध्यात्म वो वैसे के वैसे रहने वाला लेकिन प्रकृति ब्रह्म का दुस्सा सरूप प्रकृति वो क्या है वो परिवर्तन शील है यह जो प्रकृति है यही आधि भौतिक है इसकी जो शक्ति है उसको आधि भौतिक कहते है तो कह रहे है भगवान निरंतर परिवर्तन शील यह भौतिक प्रकृति आधि भूत कहलाती है और भगवान का विराट रूप जिसमें सूर्य तथा चंद्र और समस्त देवता सब मिलीत हैं सूर्य चंद्र इंद्र बारिश के देवता अग्नी के देवता समुद्र जल के देवता वरुन देवता यह देवता दसों दिशाह में 10 दिक्पाल यह देवता वह एक चीज का परन करने के लिए एक देवता है ऐसे मिन्नी कुमार सब्सक्राइब कोटी कोटी या नि के टेग्रीज की देवता बनाएं गए पर करोड नहीं करोड तो लेकिन में जो अर्थ होता 33 कोटी तो 33 कह पर opener केडगरी तो कोटी के दोनों अर्थ है ऐसे ही हमारे यह 33 कोटी के देवत्प तो में में देवता तो आप लोग जानते ही हो। जब हम हावन करते हैं उनकी इन देवता का नाम हेते हैं। अहंकार तीन बूपों में परवर्तित होता है फिर उससे पनसन बात्राइं होती निकलते हैं और पिर देवता अलग अलग रहते हैं फिर भगमान सब चोडते हैं एक ब्रह्माण में फिर वह से ब्रह्माजी इंग्रेटेंट्स लेकर पुरिश्टि का निर्माण करते हैं तो देवता जिनकी अभी तक पूजा आप कर रहे थे उसका एक ही definition है, यह सारे बारिश, इंदर, अगनी, नोगरा, छेतरपाल, इत्यादी. यह सब कहां से आए, कहां से एनर्जी ले रहें, यह चल नहीं सकते अपने आप, यह जब भगवान से एनरजी लेते हैं भगवान से जब इनको शक्ति मिलती है तो यह कुछ कर पाते हैं तो हम इनकी पूजा भी तक कर रहे थे और हम में भगवान को भूल जा रहे थे तो भगवान बोल रहे हैं इस सब देवता मेरे से आये हैं तो आधी भूतम छरो भावा पुरुशस चादी देवतम आधी यग्यों हवे अहम एव महात्र देह देव रिताम रख भगवान का विराठ रूप जिसमें सूर्य तथा चंद्रों समस्त्र देवता सम्मेलित हैं आधी देव कहलाता है तथा प्रत्यक देधारी के रिदे में परमात्मा सुरूप में मैं प सभी के अंदर देव परमात्मा रूप में अहम एव मैं एक मात्र रहता हूं कि सबके जो सबके सबका स्वामी मैं ही हूँ यह भगवान ने कहा परमात्मा सुरूप सित मैं परमेश्वर अधिया ज्य कहलाता हूं तो आप लोगोंने अध्यात्मिक आधि भौतिक आधि आध्यात्मिक आत्मा आत्मा क्या है ब्रह्मसरूप आधि भौतिक प्रकृति यह शरीर क्या है यह प्रकृति नहीं दिया पंच भूतों से बना शरीर है मन बुद्धि हंकार तो यह शरीर प्रकृति इससे जो कुछ भी हो रहा है इसकी जो भी शक्ति है वो आधि भौतिक आत ब्रह्मस रूह अध्यात्मिक शरीर भौतिक इसकी शक्तिया आधि भौतिक यह जो प्रकृति है यह प्रकृति रुपी शरीर यह बाहर के प्रकृति से जुड़ा हुआ है हमारे एक स्टेट्मेंट मुलते हैं यत्पिंदे तक ब्रह्मांडे जो माईक्रो कॉजम जो प्रकृतिक शरीर बाहर के से जुड़ा हुआ है," बाहर ठेंडी होगी। आपको भी ठेंडी लग जैगी। बाहर गर्मी होगी, आपको भी गर्मी लग जाएगी, आपका तुब खराब होगा बड़ी का, खान-पान जो प्रकृती देती है, उस सीजन से अगर हम खान-पान करेंगे, तो हमारा सब कुल सही रहेगा, हम उल्टे खान-पन करते हैं प्रकृतिक अगेंस जा करके सब उल्गडवड़ हो जाता है यह जो शरीर है यह प्रकृतिक शरीर है यह बाहर के प्रकृति से जुड़ी हुए यह दोनों जुड़े हुए हैं आपस में यह आधि भावतिक हमारे तीन तरह के ताप कहते हैं तो है भी के नहीं देवता लोग वो देवता लोग हमको परिशान कर रहे हैं कि परिशान कर रहे हैं आरे कोई ग्रह में कुछ हलचल हुई अगर प्रित्वी के वनस्पतियों को ठीक से नहीं रखा गया एकलोजिकल बैलेंस को यहां पर अगर गडबड किया गया तो कुछ इंटर कनेक्टेड है तो इसी को कहते हैं आधी दैवी कि हमारे कंट्रोल के बाहर है लेकिन जितना हम कंट्रोल कर सकते करें अगर चंद्रमा का जैसे चंद्रमा की कलाय बढ़ती है या कम होती उसी साब से आप देखो कि समुद्र की जवारभाटा उपर नीचे होती ह हें इनिए जो प्रकृति ने करके दिखाया है हम को इसलिए बताया कि नेचर में जो कुछ भी है चंद्रमा के वजह, जवारभाटा बढ़ता है जवारभाटा जो है वो नदी है, मतलब जलतत्व ऑन तो मारे शरीर के अंदर भी जलतत्व है अगर समुद्र में तो यह आधिदेविक तो हमारे जो रिशी मुनी मैंने कहा रिसर्चर है वो साइंटिस होते थे तो वो जब ध्यान करने बैठते थे न तो वो विधी विदान ये रिच्वल्स ये तो अभी के जमाने में हो गए क्या मंतर जपर क्या माला जपर वो इस साइंस को जाकर के समझत होती है वो इतनी सुक्ष्म तरंगों को वो पकड़ते थे इतनी सुक्ष्म वेदनाओं को मैंने कहा रहा वेर यानी वेदना वो इतनी सुक्ष्म वेदनाओं को वो पकड़ते थे इसलिए उन्होंने सारा साइंस बनाया जिसको हमके वल रिच्वल समझते हैं या हमके वल र तो आमनुश्यतीन तरह के तापों में हमेशा फ़सा रहता है अध्यात्मिक, आधी बहुतिक, आधी देविक, सुर्यग्र, सेश्यनीग्र, सब परिशान कर रहे हैं, आधी देविक, प्रकृतिकापता आ गई आधिदेविक साइकलोन आगया आपके एरिया में क्या करोगे सब कुछ वेल प्लैंड है और साइकलोन आगया सब डूग गया क्या करोगे गनया नया घर खरी था बहुत अच्छी से जगा में खुब पैसे डाल करके पता चल गया पहाड़ों में आग लगी घर भी जल गया क्या करोगे आधिदेविक इस प्रकार से यह 3 आधी, इन चीज़ों को याद रख लेकिया, यह क्या होता है हमारे एक शब्द युसकरते ताप पत्रै थीन तरह के ताप, हर व्यक्ति जो पैदा हुआ है वो इन तीन तरह के तापों से सताया जाता है आध्यात्मिक, आध्यात्मिक यानि आपकी आत्मा, आत्मा क्या है आपकी चेत्ना, चेत्ना में क्या ताप होता है, चेत्ना में राग अर्द्वेश, काम, लोग, मो, मद, मत्सर का ताप होता है, वह आध्यात्मिक ताप है, आधि भौतिक यह शरीद के जो शरीद गुढ़ा होने वाला है मृत्ति होने वाली है बीमारियों का घर बनने वाला है यह शरीर का ताप है आधी भोतिक और आधी दैविक कि प्लानेटरी देवताओं का ताप है तो यह तीन तरह के ताप होते हैं